दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं किसी भी Redmi phone में, किसी भी MI phone में Automatic Call Recording Kaise Karte हैं। अगर आपके पास कोई भी MI का फ़ोन है या Redmi का फ़ोन है और उसके अंदर दोस्तों डिफ़ॉल्ट डायलर दिया गया है तो आप आसानी से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं ऑटोमेटिकली बिना किसी को पता चले। इसके लिए आपको अपने फ़ोन के डायलर में आना है। आपको नीचे में थ्री लाइन दिखाई देंगे, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है या आपको ऊपर में यहाँ पर सेटिंग का आइकॉन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है तो यहाँ पर सेटिंग ओपन हो जाएगी कॉल्स की। अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी कॉल रिकॉर्डिंग, आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी रिकॉर्ड कॉल्स ऑटोमेटिकली। ये सेटिंग अगर ऑफ होगी तो आपको इसे ऑन कर लेना है और आपको यहाँ पर इसे ऑल नंबर्स पर सेट कर देना है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, आपके मोबाइल पर आने वाली सभी इनकमिंग कॉल, जाने वाली आउटगोइंग कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड हो जाएगी। आपको कुछ नहीं करना है, ऑटोमेटिक सभी कॉल रिकॉर्ड होगी। लेकिन अगर आप सेलेक्टेड नंबर की कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं, किसी एक बंदे की, दो बंदों की, दस बंदों की, तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा सेलेक्टेड नंबर्स, आपको इस पर सेट करना है। तो नीचे में आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कस्टम लिस्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे में यहाँ पर ऐड नंबर पर क्लिक करना है, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको उन नंबर को सिलेक्ट कर लेना है जिनकी कॉल आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक नंबर को सिलेक्ट किया। अब यहाँ पर नीचे में ओके पर क्लिक कर देना है। नंबर यहाँ पर ऐड हो गया। अब क्या होगा दोस्तों, सिर्फ एक ही नंबर की कॉल रिकॉर्ड होगी, बाकी कोई भी नंबर की कॉल रिकॉर्ड नहीं होगी। नंबर को अगर आपको यहाँ से डिलीट करना है तो आपको नंबर को इस तरह से सिलेक्ट करना है, नीचे रिमूव बटन पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर रिमूव पर क्लिक करना है तो नंबर यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अननोन नंबर्स। अगर आप चाहते हैं जो मोबाइल नंबर आपने सेव नहीं किए हैं उन नंबर की कॉल रिकॉर्ड ना हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको अननोन नंबर्स की सेटिंग को ऑन कर देना है। इसके बाद जो नंबर आपके मोबाइल में सेव है वो नंबर की कॉल रिकॉर्ड नहीं होगी, जो नंबर सेव नहीं है सिर्फ उन्हीं की कॉल रिकॉर्ड होगी ऑटोमेटिकली, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिलती है डायरेक्टरी। अगर दोस्तों आप चाहते हैं आपके मोबाइल में जो नंबर आपने सेव किए हैं सिर्फ उसी की कॉल रिकॉर्ड होना चाहिए, अननोन नंबर की कॉल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए ऑटोमेटिकली, तो बस आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आप कॉल रिकॉर्डिंग को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं ऑल नंबर की कॉल रिकॉर्ड हो तो आपको यहाँ पर ऑल पर सेट कर देना है, सभी कॉल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होगी। अगर आप ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग को बंद करना चाहते हैं तो ये सेटिंग को बंद कर देना है, चालू करेंगे रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।